नमस्कार दोस्तों आज हम आपको एक सीटी दिखाने वाले हैं सीटी स्टेंड फोर करेंट ट्रांसफर्मर यह देखिए यह आपके सामने एक सीटी है इसमें एक दो टर्मिनल दिया हुआ है जिस करेंट केरिंग कंडक्टर को जिसमें करेंट फ्लो हो रहा है उसको मेजर करना हो तो उसका एक टर्मिनल हम इसमें लगाएंगे और इससे पास करेंगे यह देखिए यह इसका पीवन है जो जो करेंट करिंग कंडक्टर को लगाना इसमें इससे इन करेंगे और इससे आउट करेंगे सेकेंड वाला टर्मिनल यह हमारा पीटू है इसका नेम प्लेट प्राइमरी करेंट अगर 300 एंपियर जाएगा तो इसे सेकेंडरी जो करेंट है हमारा वह वन एंपियर फ्लो होगा इसमें 311 का मतलब क्या है क्या है क्योंकि इसमें 3 सेकेंडरी पॉइंट जो है मेरा तीन रेशियो दिया हुआ है इसको हम जीसे डाइग्राम में दिया हुआ है जो P1 P2 जो में रहा है P1 से कर्ड़क्टर इन हो रहा है P2 से आउट हो रहा है और इसमें CT का तीन कनेक्शन दिखाया हुआ है 1s1 2s1 2s2 3s1 3s2 अपि हम इसका टर् 2s1 2s2 3s1 3s2 यह हमारा तीन टर्मिनल दिया हुआ है तीन रेशियो का दिया हुआ है अभी हम लोग क्या क्या है 1s1 1s2 को यूज कर रहे थे इसलिए 2s1 2s2 3s1 3s2 को सौट करके रखे हैं सीटी का एक सबसे बड़ा एक सीटी का एक इसमें वार्निंग है कि जब भी हम लोग कनेक्शन करते हैं इसका हमेशा जो हम सेकेंडरी है इसका वो हमेशा सौट रखना चाहिए सेकंडरी को सीटी का कभी ओपन नहीं कर सकते हैं सेकंडरी को अगर लाइन में ओपन करेंगे त को बिशूर ना तो हाइब कर सकता सिद्ध्धा ए और फ्लास्ट यो आदमी काम कर रहा है उसको भी खत्रा है इसलिए जब भी स्टि में काम करें तो हमेशा है सिद्धि भी08 आप सेपसे कंपरा के रल्खें दो स्टोफ चिकरिकल के राहि है और एक यह 1s11s2 को हम यूज कर रहे थे इसलिए इसको ओपन करके रखे हैं अलब जो हमारा जो करेंट को मेजर करना है जो सेकंडरी पॉइंट है वह हम इससे ले जाके अगर मेरा मीटर है तो मीटर या जो मेरा एनरजी मीटर है उसमें देना है तो इससे हम ले जाके 1s11s2 से होगा है चलिए आज के लिए इतना ही थैंकिए